नमस्कार जी केपिटल में आपका स्वागत है आज है 31 मई और आप लोगों के लिए एक नई वीडियो आज बात करेंगे एक माइक्रो कैप कमपणी सामरिया कंजूमर के बाड़े में अपने निवेसकों को कभी खूसी कभी गम फिल्म के जैसा कभी खूसी देता है तो कभी ग अब आगे इसके निवेसकों के लिए कैसा समय रहेगा और इस कमपणी का कैसा ग्रोथ होगा इसके बाड़े में जानेंग बिस्तार से तो वीडियो को अंत तक देखना न भूलें सबसे पहले कमपणी के रिटर्ण की स्थिति देखें तो कमपणी ने एक दिन में लगभग 4.08% का पोजिटिव रिटर्ण दिया है और अपर सर्किट लगी थी अगर एक वीक की बात करें तो यहां भी कमपणी को हम देख रहे हैं कि 4.08% का पोजिटिव रिटर्ण दिया है और यह भी देखने में आ रहा है कि पीशे लोड सर्किट और अपर सर्किट दोनों लगे ह हुए हैं अगर एक महीने की बात करें तो यहां पर आप देखेंगे कि कमपणिंगेर लगातार पीषे अपर तरफिट लगाय थे लेकिन साथ ट्रेंडिग सेशन लवर सरकीट लगाने के बाद फिर से अपर सरकिट लगाना सुरू किया है अब अगर एक साल की बात करें तो अपने निवेशकों को इसने माइनस 67.30% निगेटिव रिटर्न दिया है लेकिन अगर तीन महीने पहले इसमें किसी ने निवेश किया हो तो तीन महीने में इसने अपने निवेशकों को लगभग 1500% का पोजिटिव रिटर्न दिया है क्योंकि मार्च में इसकी ज इस कमपनी के रिटर्ण का एक इतिहास है अब इसके पियर कमपनी के रिटर्ण की स्थिति अगर देख लें नेसले ने अपने निवेसकों को एक साल के अंदर लगभग 59% का पोजिटिव रिटर्ण दिया है बृतेनिया ने अपने निवेसकों को लगभग 16% का पोजिटिव वेलनेस ने अपने निवेशकों को लगभग 6.61 लगभग 7% का निगेटिव रिटर्ण दिया है और फ्यूचर कंजूमर लिम्टेड ने अपने निवेशकों का पैसा लगभग 82% कम कर डाला है तो फ्रेंड्स यह रही इसके पियर कंपनियों के साथ इस कंपनी के रिटर्ण क को देखें तो यहां देख करके आपको यह लगेगा कि जो आकड़े हैं हमारे पास 2019 तक के उसमें कंपनी की लगातार रेवन्यू बढ़ी है और कंपनी की लगातार प्रोफिट भी बढ़ी है तो यह इस कंपनी के लिए बहुत अच्छी बात है अब इसके अगर फाइनेंस को देखेंगे तो चीजें और क्लियर हो पाएंगी तो यहां आप देखेंगे कि 2015 से ले करके और 2019 तक कंपनी की जो टोटल रेवन्यू है वो लगातार बढ़ी है कंपनी की 2015 में जहां 2662.52 क्रोड की रेवन्यू होती थी वहीं फैनेंसियर 2009 में 517 क्रोड की रेवन्यू होती थी वह 25 क्रोड की होती थी लेकिन फैनेंसियर 2019 में यह इंकम बर करके लगभग 156.06 क्रोड हो गई तो आप देखेंगे कि कंपनी के नेट इंकम में लगातार ग्रोथ हुआ है अब अगर EPS की बात करें तो EPS में भी ग्रोथ हुआ है क्योंकि 2015 में इसकी EPS 0.35 होती थी लेकिन फैनेंसियर 2019 में इसकी EPS 2.12 रही तो फ्रेंट्स यह तो रही इसके फैनेंसियल की स्थिती और इसके रिटर्न की स्थिती और इसके पियर कंपनियों के साथ कंपरीजन तो यहां एक यह और देखते चलें कि कंपनी की जो मार्केट कैप है वो 187.71 करोर एक माइक्रो कंपनी है और इसकी बुक भैलू जो निकल के आ रही है वो 4.34 है जो करेंट मार्केट प्राइस से लगभग डबल है मतलब हो गया कि कंपनी के जो सेर प्राइस है वो बहुत भैलू बाइंग पर मिल रहा है क्योंकि अपने बुक भैलू से लगभग आधी कीमतों पर मिल रह है तो फ्रेंड्स इसमें कुछ प्रो और कॉंस भी है तो प्रो यह है कि स्टॉक इस ट्रेडिंग एट 0.59 टाइमस इट्स बुक भैलू मतलब इसका सबसे बड़ा जो प्रोज है वो यह निकल के आ रहा है कि कंपनी जो है अपने लगभग 41 परसेंट की डिसकाउंट पर मिल रही है बुक भैलू के लिहाज से और इसके जो दो कॉंस हैं उसको भी देख लेते हैं क्योंकि किसी भी निवेसर को प्रो और कॉंस दोनों से पढ़चित रहना चाहिए तो पहला कॉंस है कि दो दा कंपनी इस रिपोर्टिंग रिपीटेड प्रोफिट इट इस नाट रेज रेशियो प्रोमोटर होल्डिंग हैस डिक्रिस्ट ओवर लास्ट थ्री यर्स माइनस 17.57 परसंट तो यहां पर एक जो ध्यान देने वाली बात है कि प्रोमोटर से इसमें लगातार तीन सालों से अपने होल्डिंग को कम कर रहे हैं अपनी हिस्सेदारी को कम कर रहे है और उन्होंने लगवग इतने दिनों में 17.57 परसंट अपनी हिस्सेदारी कम कर रखी है तो इस चीज को भी आपको ध्यान रखना चाहिए अब इसके कारोपार की स्तिति को अगर NSE को पर चलके देखें तो यहां आप देखेंगे कि जो इसमें ट्रेडेड वोलियूम है वो है लगवग 4,997,889 सेर्स की जो पिछले ट्रेडिंग सेशन पर हुई थी और यहां ओडर बुक की स्तिति देखेंगे तो बाई क्वांटिटी अभी भी 33,500 और 10 इतनी क्वांटिटी की बाईंग ओडर लगी हुई है लेकिन सेलिंग क्वांटिटी नहीं है तो फ्रेंट्स को देखा जाए यहां पर देख रहे हैं कि कोई भी वोल्यूम या कोई भी परसेंटेज डिलिवरी का सो नहीं हो रहा है तो या तो डिलिवरी हुई नहीं है या एनसी ने अभी अपडेट नहीं किया है अगर डिलिवरी नहीं हुई होगी तो कहीं न कहीं इस सेर के उपर के की price chart के उपर तो यहां सबसे पहले हम RSI को देखें तो RSI की जो value निकल के आ रही है वो लगभग 63 निकल के आ रही है थोड़े दिनों पहले यह overbought zone में हुआ करता था लेकिन अब यह overbought zone से बाहर है और इसके price में मजबूती है अब इसके mscd को देख लें तो इसमें mscd जो बोल रहा है वह बोल रहा है कि इसमें एक BRS crossover generate हो चुका है जो price में आने वाले दिनों में कमजोरी के संकेत बता रहा है और इसके अगर candle chart को देखें तो candle chart अपने आप में बोल रहा है कि price में मजबूती रहनी चाहिए तो इस परकार से इसमें जो टेक्निकल्स हैं उन टेक्निकल्स के millagulation के आ रहा है कोई इसमें तेजी की बात कर रहा है कोई मंदी की बात कर रहा है तो ऐसा कई बार होता है जो ऐसे share जो बिल्कुल कम price वाले share होते हैं और जिन में लगातार upper circuit या load circuit लग रही हो तो उसमें कई बार technical proper काम नहीं करते तो इस परकार overall चीजों को देख करके इसमें नेड़ा लेना पड़ता है तो friends यहां RSI भी देखा यहां हमने MSCD भी देखा अब इसके 50 दिनों की यह में अगर देखें तो 50 दिन की यह में की value निकल के आ रही है लगभग दो के आसपास और 100 डेज की यह में निकल के आ रही है एक रुपे 97 पैसे और जो इसकी 200 दिनों की यह में निकल के आ रही है वह दो रूपे 81 पैसे निकल के आ रही है तो इसने अपने 200 दिनों के ये में को भी क्रॉस कर लिया था लेकिन वहाँ पर रूप नहीं पाया और वहाँ से इसमें rejection आ गई और प्राइस में reversal आ गया था लेकिन अभी भी ये अपने 100 तो आपका पहला रहनीत होना चाहिए कि 100 डेज की जो ये में है उसके उपर आप अपनी stop loss लगा लें क्योंकि अगर आपने निचली अस्तोरों पर इसमें बाई किया है अगर मार्च में आपने बाई किया होगा तो लगभग 95 पैसे के आसपास इसमें आपने बाई करी होगी तो वहाँ से ले करके आपको अच्छा मुनाफ़ा हो चुका है तो मुनाफ़े को प्रोटेक्ट करने के लिए जो 100 डेज का ये में है वो दो रुपे के आसपास निकल के आ रहा है दो रुपे पर लगा दे और इसके बाद इसके उपर उपर आप इसमें प्ले करें और जो theat दोनों अस्तरों पर आजाता है तो वहाँ से उस उस सुरू हो सकते हैं यह 200 डिनों के ये में को significantly पार कर ले जैसे 200 डिनों की ये में निकल के आरी है 2 रुपे 81 पैसे तो इसका तीन रुपेस से उपर की और अगर मोमेंट होता है तो वहाँ से निवेज करें तो उनके में ही दो महीने चार महीने और एक साल में अगर ठीक से अपनी इसकी प्राइस ग्रोथ हो गई तो उसमें आपको अमीर बनते देर कहां लग पाएगी तो फ्रेंड्स लेकिन इस प्रकार के जो जल्दी से अमीर बनाने वाली कमपनिया है उसमें जोखिम भी थोड़ा आधिक हो और सावधानी पुर्वा के इसमें स्टेगर मैनर में निवेस करें एक साथ बल्क बाइंग न करें एक साथ साड़े पैसे न लगा दें तो फ्रेंड्स ए रही अमारी एक पीस ओफ इंपरमेशन वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेर सब्सक्राइब करें और बेल आइकान बटन दबाना ना भूलें ताकि ऐसी इंफरमेशन वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे जय हिंद जय भारत